तो लास्ट वीडियो में आप GST का बैसिक तो थोला समझ चुके हो इस वीडियो के अनाम जानते हैं कि GST Registration के बारे में GST Certificate में बारे में हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कितने तो देखिए यहां पर चारीके के GST यहां पर दिखाया जा रहा है बैसे लिए आप Google पर करके यह सारी चीज़ समझ चकते हो पर हमको यहां पर GST कोर्स पर थोड़ा सा आप को सकता है कि इस यूचर कॉंटेंट से आप दूसरे लोगों के लिए भी सेलिंग करो या कोई अलग तरीके की भी आपको हो सकता है डिमाइंड फिल हो जाए तो देखो पहली तो नॉर्मल टैस्पियर जो के रेगुलर टैस्पियर देखने को मिलते हैं फिर्सके आपक अब यहां पर आपको जेस्टी क्यों लेना है यहां पर वह टॉपिक्स है जो लोगों को कवर करना थे बस थोड़े उपर नीचे पर इससे कोई मेंटन नहीं करता ठीके तो आपको बैसिकिल आपको बैसेल बीस लाग तीस लाग चालिस लाग होना चाहिए जब आपका ज़ होता है आपकी प्रॉफिट इतना होना चाहिए जब आपका होता है पर देखो एक रुपे की सेल भी पर जिस लेना ही लेना पड़ेगा मगर अगर आप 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 अपनी लोग कोई में तन नहीं करता क्योंकि यहां पर सिंपल ही अंदर अलग है यूपी में अलग है अलग ह तो आपको GST लेना कंबल सरी है वह बात अलग है कि लेता कोई नहीं है आप ठीक है अब थोड़ा सा किसे नंबर को कैसे देखा जाता है GST नंबर बेसिकली आपका पेंकर्ड नंबर होता है आपको याद करने में बड़ी असन हो जाएगी और मेरी मात मानों ना तो GST नंब में वह आपके alphabet होते हैं कि और numerical होते हैं वह दोनों आपका pencard number होता है ठीक है तो आपने GST नंबर याद कर लिए आपको pencard number भी आपना खुद का याद हो जाएगा बैसिकली आगी का होता है state number 22 अगर महाराश का है 23 मद्ध्रदेश का तो ऐसे आपका state number हो गया और लास्ट क जो तीन डिजिट देवने को मिलते हैं वो होते हैं कि किनों इस चीज के synonyms आपका जो बन देवने को मिलेगा वो आपके pencard को शो करेगा अगर आप single person हो दो लोगों का या तीन लोगों का मता भी समझे लोगों की तीन लोगों की company होते हैं उन लोगों के pencard में number of percentage हो करेग जेट default number रहता है जो कि उनके लिए summarize रहता है और इन सारों का calculation लगाया जाता है उस calculation के हिसाफ से आखरी का digit बनाया जाता है समझ गया आप इस बात को ठीक है और यह जो जैड है ना जो लास में आपको जैड आएगा और किसी में पी आएगा वो सिर्फ GST government को पता होता है कि इसका definition हम लोग किस category में रखते हैं ठीक है अब यहां पर जो को वही चीज में बता आई है जो कि लिमिटेशन बताई है कि कहां पर कौन-कौन से state में 10 लाग है कौन से में 20 है कौन से में 25 है आप simply अगर आपको यह doubt आप Google करो कि GST registration for this year या this city ठीक है तो आपको बता चल आपका चल खूंग करें तो आप इहां पर एक डॉक्यमेंट को दो बार कहीं लगा सकते और कहीं कहीं नहीं लगा सकते तीक है फिर उसके आप बिजनेस का कोई पर यहां पर यहां पर आप हिभी आपकी City के साफ से ठीक है जो भी वहां पर रिक क्या रक इंपर ऑद इन्स क तो आपका फोटो या अगर मल्टी लोग है तो उसमें तरीके से देख लोगा तो उस तरीके साथ को समझने जाएगा अब जैसे मैं आपको बताया कि पर अब कर देखने को मिल जाएगा जिसमें जैसे आपकी फों का नाम आपका नाम और आपका नाम दोनों नाम आपको को मिल जाएंगे यहां पर डिपेंड करेगा कि प्रोप्राइटर है फाइट न शब बाइटीय तो यहां पर पर अगर पर तैप आंपका की बनाना है तो बनाना तो बनाना है तो बनाना यहां पर इंनने बोला हुआ है कि GST Registration की हमने फीज है के लिए 499 अब सोचो आप आपकी कोर्स की फीज जिखनी है उतनी तो इनकी यहां पर GST फाइलिंग ही है पुछो चीज आप यहां पर सबच सकते हो सीख सकते हो क्योंकि यहां पर यह चीज का यह पैसा ले रहे हैं वो काय का पैसा ले रहे अब मैंने आपके सामने GST Registration कर रहा तो पुरा पूरा पेपर खुल के आ गया अब आप जब भी GST Registration करना चाहते हो ठीक है आप लीस मन्त देखो एक महीने या एक हफते ऐसे पुराना वीडियो होना चाहिए वीडियो के साथ साथ उस बंदे के व्यूज होना चाहिए थोड़ा सा जन्वाल लगना चाहिए इतना आपको देखना है ठीक है आपको प्रोसीज बता देगा आपको पूरा पूरा डर किलियर हो जाएगा तो उम्मीद करता हूं कि यह चीज आपको समझ में आ गई मिलते हैं नेक्स वीडियो में जीस्टी पोर्टल के साथ थैंक्यू सो मच